हेलो दोस्तों, लेज़र टेक्स कंपनी का angle grinder machine. Machine देखने में आपको बहुत ही अच्छा लगेंगे। अब मशीन का वाट भी बहुत ज़्यादा है, ग्यारह सौ वाट का मशीन है। इसमें दो पुश लॉक बटन है, एक लॉक बटन ख़राब हो जाएगा तो और दूसरे से आप कम चला सकते हो। बहुत ही अच्छे हैं, लॉक बहुत अच्छे से पकड़ते भी है। ये मशीन थोड़े लंबे हैं, देखने में आपको डंगचंग angle grinder जैसे लगेंगे, eight zero one angle grinder जैसे। इसमें आर्मेचर थोड़ा बड़े हैं, तो खोलने के बाद हम आपको दिखाएंगे। मेरे पास Repair के लिए लेके आया है। तो मशीन हम सीरीज में टेस्ट करते हैं। बोल रहा था मशीन बहुत ही ज़्यादा वाइब्रेशन हो रहा है, बैरिंग साइज टूट गया है। मशीन जब चल रहा है तो सीरीज में टेस्ट कर लिया, मैं डायरेक्ट लाइन में मशीन को चला के आपको भी दिखा देते हैं, आप भी सुन लीजिए इसमें बैरिंग टूटने से क्या होता है। मशीन में बैरिंग टूट गया फिर भी उतना वाइब्रेशन नहीं हो रहा है। ये होने का वजह क्या है पता है? इसमें पीछे वाला जो बैरिंग है ना, बैरिंग का साइज बड़े है, उसमें रबर दिया हुआ है। जितने भी अभी तक मैंने मशीन देखा सबसे अलग ये मशीन मेरे को लगा। मशीन बहुत ही अच्छे हैं। तो इसमें कार्बन होल आपको ऐसे देखने को मिलते हैं और इसमें डीसी के डंगचंग जो कार्बन फिटिंग होता है सेम कार्बन फिट हो जाएगा। तो हमें कार्बन को थोड़ा बाहर कर लेते हैं, सभी मशीन जैसे हम बाहर करते हैं ऐसे बाहर कर लेते हैं। थोड़ा फास्ट में हम मशीन को ओपन कर लेते हैं। ये मशीन सबसे अलग है। सबसे अलग होने के लिए उसमें अलग कुछ होना चाहिए। हम आपको मशीन को दिखा दें उसमें खोल के। देखिए इसमें आर्मेचर कितना बड़े हैं, बहुत ही लंबे आपको आर्मेचर इसमें दिखाई देगा। इसमें पीछे वाला बैरिंग टूट गया है, इसी वजह से बड़े से चल नहीं रहा है। इसमें पंख जो फैन गार्ड है ना वो भी ख़राब हो गया है। देखिए आप आर्मेचर को देखिए, बहुत ही लंबे आर्मेचर है। इसमें बैरिंग बहुत ही ज़्यादा ख़राब हुआ है, फिर भी मशीन बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन नहीं हो रहा है। तो इसमें फैन गार्ड ख़राब हो गया है। आपको ये मशीन का पेयर पास डीलर से ही आप खरीद सकते हो, आपको मार्केट में खरीदने को नहीं मिलेगा। तो ये मशीन चार पाँच साल से चला रहा है, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, बहुत बढ़िया से चल रहा है। मैंने भी ऐसे मशीन Repair किया है, बहुत ही अच्छे मशीन है। आप ये मशीन खरीद सकते हो, आपको पेयर पास नहीं मिलेंगे, आप डीलर से मंगा सकते हो। मशीन तो बहुत ही अच्छे है, काम करके बहुत ही मज़ा आपको मिलेंगे। बहुत ही Heavy Duty machine है, उसमें जो बैरिंग यूज़ किए हुए हैं बहुत ही अच्छे हैं और उसमें फिटिंग्स इतना अच्छा है, हम आपको दिखाते हैं, आप video को पूरा देखिए। आपको इसमें पीछे वाला जो बैरिंग यूज़ किया है, बैरिंग का साइज है सिक्स जीरो एट और आगे वाला जो बैरिंग है, बैरिंग का साइज है six two nine. C M four marble cutter में जो बैरिंग यूज़ होता है, इस मशीन में ऐसे ही बैरिंग यूज़ हुआ है। जितने भी आपने angle grinder Repair किया है, सबसे बेस्ट ये मशीन है।
सभी मशीन में आपको बैरिंग जो साइज़ मिलता है ना, देखने को पीछे वाला बैरिंग छोटे होता है, आगे वाला बैरिंग बड़े होता है। इसमें भी सेम है, थोड़ा अलग है और फिटिंग्स भी अलग है। पीछे वाला जो बैरिंग बैठेगा उसमें रबर से फिटिंग होगा। सिक्स हंड्रेड angle grinder में रबर फिटिंग होते हैं। आगे वाले इस समय जो बैरिंग फिटिंग होता है उसमें क्या होता है, बहुत सारे मशीन में नाट से फिटिंग होता है, दो, दो बोल्ट से, नहीं तो क्या होता है पत्ती से फिटिंग होता है। इसमें ऐसे नहीं है, सार क्लिप से फिटिंग होगा और पीछे भी एक वाशर रहेगा, पेसर वाशर रहेगा, तो बैरिंग पेसर से बैठाएगा, सार क्लिप से लॉक होगा, प्ले नहीं होगा। मशीन में जो टेक्नोलॉजी यूज़ की है मेरे को बहुत अच्छा लगा। ये मशीन आपको कहाँ पे भी मिल रहा है तो आप मशीन को खरीद सकते हो, बहुत ही अच्छे है। आप मशीन बहुत ही पावरफुल है। आप इस मशीन में चार इंची पाँच इंची डायमंड तक चला सकते हो। तो मशीन में लिखा भी होता है चार इंची पाँच इंची angle grinder machine. इसमें वाट भी बहुत ही ज़्यादा है और आर्मेचर भी लंबे हैं। उसमें जो पावर दिया है बहुत ही हेवी है। और एक चीज़, ये मशीन बहुत ही लंबे है, आप बड़े से पकड़ पाओगे। तो बैरिंग टूट गया है तो बाहर करने के लिए हमें वाइस पुलर से इसको बाहर करना है, दूसरे पुलर से बाहर नहीं होगा तो आप बढ़िया से बाहर नहीं कर पाओगे। आपको सही टूल्स खरीदना है, पावर टूल्स मशीन बढ़िया से करना चाहते हो तो, नहीं तो आपका सोच है हम जैसे करके काम चला सकते तो फिर ठीक है, नहीं तो आपको बढ़िया से बढ़िया काम करना है, जल्दी काम करना है तो आपको सारे टूल्स खरीदना है और कुछ टूल खरीदने को नहीं मिलता आपको तैयार करना है। तो देखिए ये टूट गया था, हम पुलर से इसको बाहर कर लिया। इसमें बैरिंग का जो सैफ्ट है ना, बैरिंग प्लेस का जो सैफ्ट है वो ख़राब नहीं हुआ, इतना ज़्यादा हीट हुआ है फाइबर के साथ बैरिंग का जो पत्ती होता है ना वो बैठ गया है। तो हम प्लास का मदद से इसको बाहर कर लेते हैं। तो इसमें अंदर वाला रबर है, हम उसको भी बाहर कर लेते हैं। ऐसे कुछ स्पोक्स लेना है, साइकिल के जो स्पोक होता है ना उसको आपको मोड़ के ऐसे कुछ बना लेना है। देखिए बड़े से बाहर हो गया है। रबर होने से बॉडी ख़राब नहीं होगा, आप रबर चेंज करने से बढ़िया से काम चल जाएगा। तो रबर को हम चेक कर लेते हैं बढ़िया से। तो आपको और एक चीज़ बताते हैं, मैंने भी मशीन देखे है, मशीन में Repair भी किया है। इसमें हमें और एक चीज़, जब भी आपको कुछ नया मशीन आप खोलते हो ना, आपको थोड़ा चेक करना है उसमें कैसा सिस्टम दिया है। तो आपको दिखाने के लिए हम नहीं दिखा रहे, कभी-कभी मेरे को भी याद नहीं आते हैं कैसे हम फिटिंग करते हैं। मेरे को एक चीज़ है, जब भी ठोकते हो ना खोलते नहीं है, इस मशीन ऐसे बाहर नहीं होगा। क्यों नहीं बाहर होगा? आपको इसमें हाउसिंग को बाहर करना है। उसके बाद आपको इसमें दस ग्यारह नंबर का जो पतला रेंज होता है ना, वो पतला रेंज से आपको देखिए इसमें गियर देखिए आप गियर को एक चीज़ देखिए, जितने भी गियर बॉक्स होता है ना उसके अंदर जो ऐसे मशीन होता है उसमें रोलर बैरिंग नहीं तो बूस्ट फिटिंग होता है। इसमें बैरिंग दिए है। बैरिंग का साइज़ बहुत ही अलग है। बैरिंग का साइज़ है सिक्स नाइन सिक्स। तो छोटे बैरिंग इसमें यूज़ किए है। बैरिंग मार्केट में खरीदने को नहीं मिलेगा, ऑर्डर देना है तब मिल जाएँगे। अब बहुत ही छोटे में लिखा हुआ है, हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए बहुत ही इसमें जो बैरिंग है ना, बहुत ही अच्छे टेक्नोलॉजी इसमें यूज़ किया है। बैरिंग बहुत ही ज़्यादा प्ले हो रहा है। हमें बैरिंग को बाहर करना है और हम बैरिंग को इसमें रख लेते हैं। और इसमें पहले तो हमें हाउसिंग का जो बैरिंग है वो भी बाहर करना है। तो आपको इसमें आर्मेचर बाहर करने के लिए ऐसे आपको दस नंबर का एक रेंज लेना है। पाँव के ऊपर रख के आपको घुमा के भी बाहर कर सकते हो। ऐसे नहीं होगा तो बहुत सख्त से कभी कभार बैठ जाता है। आपको ऐसे खोलना है, हम दिखा देते हैं, ऐसे खोल नहीं रहा है। तो बढ़िया से हम खोलने की कोशिश कर रहे हैं, फिर भी खोल नहीं रहा। तो इसको खोलने के लिए हमें वाइस में इसको पकड़ना है। तो आपको वाइस लेना है, वाइस के अंदर इसको डालना है। डालने के बाद आप धीरे से इसको थोड़ा टाइट करना, उसके बाद घुमा के खोलने की कोशिश करना, फिर घूम जाएगा तो फिर से टाइट करना। इसमें हम स्लो में आपको दिखा रहे हैं, तो आपको ये काम सीखना है, ये थोड़ा देख के सीखना है। ऐसे आपको ज़बरदस्ती इसको पकड़ लेगा ना, आर्मेचर ख़राब होने का चांस होता है। तो आपको सावधानी से काम करना है, आपका जल्दी नहीं करना है, थोड़ा टाइम लेके ये काम को करना चाहिए। आप कपड़ा से भी उसको पकड़ के टाइट कर सकते, आपको जो अच्छा लगे कर सकते हो। मैं ऐसे ही कर लेता हूँ। तो हम पता कर लेते हैं कितना हमें उसको टाइट करना है। तो इतना ज़्यादा सख्त है इसमें हम बड़े से पकड़ नहीं पा रहे हैं, तो इसी वजह से इसको खोल नहीं पा रहे हैं। तो मैं कुछ ढूंढ रहा हूँ, तो हाथों से हम कोशिश करते हैं तो खोल जाएगा तो ठीक है, नहीं तो इसमें हम और एक रेंज से इसको पैसा ज़्यादा देंगे, उसको खोलने की कोशिश करते हैं। खोल नहीं रहा, मैंने ऐसे कुछ रेंज ले लिए है। तो उसके बाद हम थोड़ा पैसा डाल के इसको खोलने की कोशिश करते हैं। अभी थोड़ा खोल गया है, देखिए बड़े से मूव हो गया, मतलब ये खोल गया है। तो इसमें जो इसमें नट होता है ना, नट को आपको थोड़ा सा खोलना है, उसके बाद आपको लकड़ी से ठोकना है, फिर से खोलना है, ऐसे करके बाहर करना है, ऐसे करके आपको फिटिंग करना है। खोलने का तरीका सेम रहेगा, फिटिंग भी सेम होगा। दूसरे मशीन जैसा नहीं है, थोड़ा अलग होता है। और इसमें बैरिंग टूट जाए ना तो बाहर नहीं होगा, इसमें लॉक रहते हैं। तो इसमें टेक्नोलॉजी दिए है बहुत ही अच्छा मेरे को लगा है। तो थोड़ा आपको कष्ट देगा जब आप मशीन को ओपन करना चाहोगे। तो देखिए धीरे धीरे आपको ठोकना है। इसमें और एक चीज़, आपको पीछे से ठोकना नहीं है। पीछे से देखो, इसमें पीछे से ठोकने से क्या होगा, इसमें जहाँ पे हाउसिंग बैठते हैं ना, वहाँ से आपको ठोकना नहीं है। ऐसे ठोकने से टूट जाएगा, इसमें डर लगा रह रहा है। मैं देख रहा हूँ पीछे से हम ठोक के इसको खोलने की कोशिश करते हैं, बहुत ज़्यादा सख्त है।
इसमें बैरिंग बाहर नहीं होगा। बैरिंग जैसे दूसरे मशीन में बैरिंग बाहर हो जाए, इसमें ऐसे नहीं होगा, सेफ्ट बाहर होगा, बैरिंग अंदर रहेगा, सर्क्लिप से लॉक है, तो थोड़ा टाइम लगेंगे। आपको सावधानी से आपको धैर्य बना के उसको खोलना है। आप ज़बरदस्ती करोगे तो टूट जाएगा, तो सामान भी नहीं मिलेगा, तो आपको जो प्रॉब्लम है ना बढ़ सकता है। तो देखिए बाहर नहीं हो रहा, हम धीरे धीरे करके इसको ठोक के बाहर करने की कोशिश करते हैं। थोड़ा टाइम लग जाएगा, कोई बात नहीं। तो इस साइड हमें ठोकना नहीं है, तो ऐसे ठोकने से, दोनों साइड से ठोकने से बड़े से बाहर हो जाता। देखिए इसमें सर्क्लिप से लॉक है, अब बैरिंग बहुत ही बड़े दिए हैं, तो इसमें बैरिंग जहाँ पे फिटिंग होता है ना, इसमें अंदर वाला सिस्टम थोड़ा अलग है। तो खोलने के बाद हम आपको दिखाते हैं। पहले हम सर्क्लिप से ओपन करते हैं, उसके बाद हम कुछ पाइप के ऊपर उसको रख के पीछे से ठोक के बाहर करते हैं। ऐसे कुछ सामान से आपको ठोकना है। हम कुछ सामान ढूंढ रहे हैं जो बड़े से हम ठोक के इसको बाहर कर सकें। एक काम, आपके पास सही टूल्स रहेगा तो बड़े से आप बाहर कर पाओगे, नहीं तो आपको थोड़ा टाइम लग जाएँगे। देखिए इसमें, इसके अंदर एक वाशर रहता है, जैसे मोटर में होता है ना, बैरिंग के ऊपर एक वाशर होता है, प्रेशर वाशर, उसी से बैरिंग को प्रेशर से उसको फिटिंग किए जाते हैं। इसमें भी ऐसे दिए हैं, आपको angle grinder में ऐसे देखने को नहीं मिलेगा। आप आर्मेचर को देखिए, इसमें जो पंखा है ना, शायद पंखा ख़राब हुआ था, इसमें पुश किया है, थोड़ा बैलेंस बिगड़ रहा है, मैंने देखा था। तो इसमें जो देखिए, इसमें जो बैरिंग है ना, हाउसिंग में थोड़ा प्ले हो रहा है, तो बैरिंग को हमें बाहर करना है। तो आपको ये वाला जो गियर है ना, गियर बाहर करने के लिए आप पुलर से मदद से भी बाहर कर सकते हो। आप पुलर से मदद से बाहर करने से कभी कभी बहुत ज़्यादा सख्त होने से आपका जो स्पैंडल का सैप ना वो ख़राब हो जाता है। तो मैंने पुलर में उसको पकड़ लेता हूँ, उसके बाद कैसे खोलता हूँ आपके साथ हम शेयर कर रहे हैं। देखिए मेरे हाइड्रोलिक प्रेस मशीन है, उसके ऊपर हम इसको रख लेते हैं। और ये बहुत ही पावरफुल पुलर मशीन है, ये हैंडमेड है, कलकत्ता मेड है, और इसको बहुत अच्छे से तैयार भी किए हैं। दस टन जो हाइड्रोलिक प्रेस मशीन है उसी से हम इसको खोलेंगे। और एक चीज़ बता देते हैं, स्पैंडल के ऊपर बहुत छोटे बैरिंग फिटिंग होता है, स्पैंडल के ऊपर हमें प्रेशर मशीन नहीं डालना है क्यों ख़राब हो जाएगा। तो हम कुछ सॉकेट ढूंढते हैं, उसके ऊपर सॉकेट रखेंगे, उसके बाद हम प्रेस करेंगे, ऐसे सॉकेट उसमें डाल लेते हैं। तो आपको हर काम बारीकी से करना है, सावधानी से करना है, आप उसमें आपको सोच के करना है, नहीं आपको मन में कुछ भी आए आप उसको प्रेशर से खोल देंगे, ऐसे नहीं है। आपको हर काम को सही टूल्स, सही टेक्निक से आपको खोलना है। तो हर काम अलग अलग टेक्निक से खोलता है, आपको वो सोचना है। तो हम उसके ऊपर उसको रखने के बाद थोड़ा पेस्ट करके उसको खोल लेते हैं।
तो जो मैंने जैक से इसको तैयार किया था तो आपको ऐसे एक हाइड्रोलिक पेज मशीन तैयार करना है, बढ़िया से बढ़िया काम करना है तो। देखिए हम इसमें बैरिंग को ओपन करेंगे ना, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा, गियर भी बढ़िया से खोल जाएँगे, स्पैंडल भी ख़राब नहीं होगा। जब फिटिंग करेंगे फिर भी पेज मशीन से हम फिटिंग करेंगे, हम से ठोक के भी फिटिंग कर सकते हैं, उसमें बैरिंग थोड़ा ख़राब होता है। इससे काम करने से आपका भी टाइम बच जाएगा, जिसका सामान है वो भी ख़राब नहीं होगा, लंबे समय तक उसको हम यूज़ कर सकते हैं। हम थोड़ा सा उसको नीचे किया है, उसमें सैप जो है ना जहाँ तक लग जाता है बाहर नहीं होता है, तो उसको जो सॉकेट है उसको हटाने के बाद फिर से हम उसको पेस्ट करके उसको अंदर करना है। तो थोड़ा टाइम लगेंगे, एक साथ नहीं होता, दो तीन बार खोलने से हो जाए, थोड़ा टाइम एडजस्ट होता है, आपको उसको ठीक कर लेना है। बड़े से ओपन हो गया है, फिर से हम थोड़ा प्रेस करके इसको फिटिंग करके देखो हमें इसको सेटिंग बराबर रखना है, नहीं तो खोल नहीं पाएंगे। अभी वो खुल गया है। देखिए मैंने गियर भी ओपन कर लिया है। तो मेरे वाइस पुलर में बड़े गियर लॉक्ड है, देखिए बड़े से ओपन हो गया है। ये पुश गियर है, इसमें की नहीं है, जो सभी मशीन में जैसे होता है इसमें भी ऐसे ही है। और इसमें जो देखिए कितना ज़्यादा प्रेशर से इसको फिटिंग किया था, आप इसको पुलर का मदद से खोलने की कोशिश करो, बहुत ही ज़्यादा आप कष्ट होगा। ऐसे आपको सॉकेट लेके आपको उसे खोलना चाहिए, बहुत ही पतले सेफ्ट है, आप इसमें पुलर से खोलने की कोशिश करेंगे ना ख़राब हो जाएगा। तो आपको जैसे अच्छा लगे आप कर सकते हो, मेरे को जो सही लगा मैंने किए हैं। तो इसमें कुछ भी सामान ख़राब नहीं हुआ है। तो हम ऐसे सॉकेट बैठने के बाद इसको पेश किए हैं। और पुलर से आप खोलने की कोशिश करो, इसमें बहुत ही पतले सेफ्ट है, उसमें पुलर का जो नुकीला हिस्सा आप डालोगे ना सामान ख़राब होने का चांस रहते हैं। तो हम ऐसे कभी नहीं खोलते हैं, मेरे पास हार्ड टूल्स है तो बड़े से साफ़ कर लेते हैं। उसमें तीन बोल्ट से उसको टाइट किए हैं। और ये बहुत ही पुराना मॉडल था, तब शायद अपडेट नहीं होगा। ये नाट रहने से एक प्रॉब्लम होता है, इसमें सर्कलिप रहता था बहुत ही अच्छा होता।
कंपनी ने कुछ सोच के इसको तैयार किया है। ये जो नट होता है ना, इसमें क्या होता है, कभी कभार बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन होने से खोल जाता है, बाद में दिक्कत होता है। तो हम जब भी फिटिंग करते हैं, नट को कसने के बाद फेविक्विक डाल लेते हैं सेफ्टी के लिए। तो धीरे धीरे ठोक के हम इसको फिटिंग कर लेते हैं। उसके बाद इसमें वाशर को भी हम फिटिंग कर लेते हैं। ये पत्ती से बैरिंग को टाइट करके रखते हैं। तो इसमें सर्कलिप रहता तो इसमें ऐसे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो बढ़िया से हम इसको कस लेते हैं। कसने के बाद हम सेफ्टी के लिए इसमें फेविक्विक इसमें डाल लेते हैं। फेविक्विक डालने से लॉक रहेगा, बाहर नहीं आएगा। तो इसको पैंडल हम इसको बैठाने के बाद ऐसे नीचे कुछ सॉकेट रखते हैं, उसके बाद गियर, उसके बाद ऊपर से एक सॉकेट रखते हैं। तो हाइड्रोलिक फेस मशीन से इसको फिटिंग कर लेते हैं। देखिए मैंने हाइड्रोलिक फेस मशीन का जो लीवर है थोड़ा ऊपर उठा लेते हैं। तो उसके बाद हाइड्रोलिक फेस मशीन बैठाते हैं। तो इसको बाद हम प्रेशर से इसको फिटिंग कर लेते हैं। देखिए जैसे मैंने इसको रखा था ऐसे रख लेते हैं। थोड़ा और ऊपर उठाना है तो बढ़िया से उसमें गैप बन गया है। तो उसके बाद हम हाइड्रोलिक फेस से इसको फिटिंग कर लेते हैं। फिटिंग बढ़िया से हो जाएगा। देखो ए, आपको हाइड्रोलिक फेस मशीन रहेगा तो आप फिटिंग भी कर पाओगे बढ़िया से, आप खोल भी पाओगे और बढ़िया से फिटिंग भी होगा। जब फिटिंग करोगे उसमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं रहेगा। तो आपको उसमें सेंटर भी ठीक कर लेना है। देखिए बढ़िया से फिटिंग हो रहा है। देखिए कितना बढ़िया से फिटिंग हो गया है। देखिए मैंने फिटिंग कर लिया है, आप घुमा के भी चेक कर लेते हैं, बढ़िया से मूव हो रहा है। तो दो बैरिंग लेते हैं, बैरिंग का साइज है six two nine six zero eight. तो आगे वाले हिस्सा में हमें बैरिंग को फिटिंग करना है तो गियर बॉक्स को हमें बढ़िया से साफ सफाई कर लेना है। तो आप जब भी मशीन को Repair करते हो ना तो आपको बढ़िया से साफ सफाई कर लेना है। साफ करने के बाद आप कपड़ा से अच्छे से साफ सफाई करने के बाद गियर बॉक्स में मशीन को फिटिंग करना है। थोड़ा हम डेंड्राइट डाल लेते हैं। अभी डेंड्राइट तो बैन हो जाएगा बता रहा था एक तारीख से, तो हमें कुछ अलग गोंद डालना है। हम कुछ ढूंढेंगे जो मिल जाएंगे आपके साथ शेयर करेंगे।
तो इसमें जो वॉशर रहता है ना, वो प्रेशर वॉशर, उसको हम बैठा लेते हैं। उसके बाद हम बैरिंग को बैठाते हैं। थोड़ा बढ़िया से फिटिंग हो गया है। उसके बाद हम इसमें सर्क्लिप से लॉक कर लेते हैं। मेरे को ये जो फिटिंग से बहुत ही अच्छा लगा। ये मशीन मेरे को बहुत पसंद है। मेरे मैंने इसको काम किया है। इसमें जो टेक्नोलॉजी यूज़ की है बहुत ही अच्छा है। इसमें पेयर पास मार्केट में खरीदने को नहीं मिलेगा। ये मशीन बहुत ही कम बेचे जाते हैं। आप डीलर से मशीन का पेयर पास ऑर्डर दे सकते हो। फिटिंग बढ़िया से हो गया है। इसमें एक प्रॉब्लम होते हैं। क्या प्रॉब्लम पता है? जब आप इसको गियर फिटिंग करो थोड़ा तकलीफ देता है। जैसे दूसरे मशीन में आप गियर को फिटिंग करने के बाद हाउसिंग में फिटिंग करते हैं, इसमें ऐसे नहीं है। तो आपको ऐसे क्या करना है, पहले गियर को डाल लेना है उसके अंदर। तो आपको देख के उसको काम को करना है। तो ऐसे आप आर्मेचर डाल देंगे तो गियर फिटिंग नहीं होगा। देखिए ऐसे आप इसको डाल नहीं पाओगे। तो आपको कैसे डालना है, तो आपको थोड़ा आर्मेचर को पीछे करना है, गियर को बैठाना है। तो बड़े से बैठ नहीं रहा। तो कैसे तकलीफ़ देता है आपके साथ हम शेयर कर रहे हैं। ऐसे तकलीफ़ तो देता है सभी को। तो इसमें फिटिंग नहीं हो रहा है, तो हमें क्या करना है, तो इसमें आर्मेचर को थोड़ा बाहर कर लेना है। उसके बाद हमें पहले हमें गियर को अंदर डालना है। गियर को बढ़िया से इसका अंदर डाल लेना है। अंदर डल गया। उसके बाद हमें इसमें एडजस्ट ठीक करके हमें आर्मेचर को अंदर डालना है। ज़्यादा भी अंदर चला जाएगा तो उसमें नाट को हम कस नहीं पाएंगे। थोड़ा अंदर करना है, नाट को उसके अंदर डालना है। थोड़ा तकलीफ़ देता है, थोड़ा नहीं अच्छा तकलीफ़ देता है। आपको वो थोड़ा एडजस्ट कर लेना है, धीरे से ठोकना है। ज़्यादा चला जाएगा तो उसमें नाट हम फिटिंग नहीं कर पाएंगे। उसको थोड़ा अंदर डालना है। उसके बाद हमें ज़्यादा चला गया है, थोड़ा बाहर कर लेते हैं। थोड़ा बाहर करना है, उसमें गैप हो गया। हमें उसमें अभी नाट को उसमें डालेंगे, नाट को थोड़ा कसेंगे, उसके बाद थोड़ा अंदर करेंगे, फिर कसेंगे। ऐसे करके हमें फिटिंग करना है। उसमें गैप इतना नहीं होते हैं। ऐसे बहुत सारे मशीन मशीन को तैयार करते हैं। उसमें सर्क्लिप कभी कभार मशीन में होता है, कुछ मशीन में आपको नट से उसको फिटिंग किया जाता है, बोल्ट से फिटिंग किया जाता है, स्क्रू उसको फिटिंग करते हैं। देखिए उसके बाद हम इसमें रेंच को डालने के बाद हाथों से घुमा के इसको फिटिंग कर लेते हैं। बड़े से फिटिंग हो गया है, बड़े से मूव भी हो रहा है। तो पीछे वाला बेयरिंग हम बैठा लेते हैं। तो आपको एडजस्ट को देख के इसको बैठा लेना है।
तो हम थोड़ा फास्ट में मशीन को फिटिंग करेंगे। ये वीडियो दो तीन घंटा हो गया था, क्यों मैंने दूसरे भी काम किए थे। और ये एक घंटा से ज़्यादा लगा था, मैंने कटिंग किए है। ये बढ़िया से आपको फिटिंग कर लेना है। फिटिंग करने के बाद आपको हाथों से घुमा के भी चेक करना है, बड़े से मूव कर रहा है। देखिए बड़े से मूव हो रहा है, तो ऐसे मूव करेगा तो मशीन बिल्कुल फ्री फिटिंग हुआ है। तो आपको इसको चेक कर लेना है। तो इसमें स्क्रू हम फिटिंग कर लेते हैं। तो पेयरिंग हम फिटिंग कर लेते हैं। तो इसमें ग्रीसिंग कर लेते हैं। ग्रीसिंग करने के बाद मशीन को हम फिटिंग कर लेंगे। ये मशीन बहुत ही अच्छा है, आपको अच्छे वाला मशीन खरीदना है, मशीन खरीद सकते हो। इसमें पेयर पास आपको कम खरीदने को मिलता है, मशीन बहुत टाइम तक चलती भी है। आपको डीलर से ऑर्डर देने से इसका सामान मिल जाएंगे। ऐसे बहुत से कंपनी आपको देखने को मिलेंगे, बहुत ही अच्छे मशीन तैयार करते हैं। उसमें कम बेचे जाने से वजह से उसमें पेयर पास कम मिलते हैं, और जो मशीन ज़्यादा बेचे जाते हैं उसको पेयर पास ज़्यादा मार्केट में खरीदने को मिलते हैं। तो कार्बन हम फिटिंग करने के बाद सीरीज में टेस्ट करने के बाद मशीन को हम चला के आपको साउंड भी सुना देते हैं। मशीन बहुत ही अच्छा है, जिस बंदे के मशीन है वो खुद बोल रहा था मशीन पाँच से छः साल से उसको चला रहा है, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। तो बड़े से फिटिंग हो गया, हम सीरीज में टेस्ट कर लेते हैं। सीरीज में इसमें और थोड़ा ख़राब है, बढ़िया से चल रहा है। तो हम डायल लाइन में मशीन को चला लेते हैं। मशीन बढ़िया से चल रहा है, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। तो मैं कवर को फिटिंग कर लेते हैं। मेरे वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करना, कमेंट करके बताना मेरे वीडियो आपको कैसा लगा।
পুরোনো পুরোনো যে গ্যাসটা ছিল ছাঁচড়াই গন্ধ, সেটা হাওয়া থেকে বের করতে হবে। চলো।